जम्मू कश्मीर की घर्मियों की राजदानी श्री नगर देश का एक प्रमुक परेटन स्थल है यदि आप धर्ती का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्री नगर केसे पहुँचे ये आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्री नगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सडक और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्री नगर डलजील, खुपसरत गारडन और हाउसबोट के लिए प्रसिद्धे श्री नगर में इस्थिद्ध डलजील, चारो वोर से मुगल गार्डन से गिरिये और इसमें हाउसबोट इस्थिद्धे तता शिकारे चलते हैं गोर्थलब है कि श्री नगर सडक मार के जरी ये पूरे दे से जुड़ा हुआ है श्री नगर बस के जरी आसानी से पहुँचा जा सकता है श्री नगर तक दिल्ली, पंजाब, हरेना, आदी कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्री नगर के लिए है सड़क के रास्ते अगर आप श्रीनगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रीनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रीनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपए है तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है इसी प्रकार जम्मू से श्रीनगर 246 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपए है बस दौरा जम्मू से श्रीनगर पहुँचने में लगबक 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय जादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है ऐसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुथफ आप हवाय यात्रम नहीं उढ़ा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परन्तु जम्मू से श्रिनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रिनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रिनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोड तक पहुंच सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो कि दूरी के आधार पर लिया जाता है एरोप्लेन से श्रीनगर पहुँशना थोड़ा सा महेंगा ज़रूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शहर से उड़ान सिवा उपलब दे एरोप्लेन के जरिये दिल्ली से नौन स्टा फ्लाइट से श्रीनगर पहुँशने में करीब देड़ घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महेने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं तो दिल्ली से श्रीनगर का नौन स्टा फ्लाइट का किराया केवल 25 से 3000 रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टा फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रीनगर जाईए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आदी, एरलाइंस, दिल्ली से श्रीनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलेट करती है श्रीनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल अत्वा हाउस बूर्ट तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आटो रिक्षा तथा बस आपको एरपोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउस बोट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउस बोट को एक दिन के लिए अनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पोहुचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउस बोट बुक कर सकते हैं house boat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ luxury house boat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बजट के अनुसार house boat चुन सकते हैं यदि आप online house boat book करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि online sites बहुत भारी discount देती हैं आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बज़ाए house boat ही book करें house boat पर आपको breakfast, lunch तता dinner की भी सुविदा मिलेगी परन्तु आप house boat पर केवल breakfast का ही package ले क्योंकि house boat का खाना ज्यादा अच्छा तता hygienic नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नॉन वेज रेस्टोडेंट है आप house boat की बज़ाए वहा लंच या डिनर करें house boat पर check-in करने के बाद आप house boat पर चाय अत्वा कॉफी किसा डल जिल को निहार सकते हैं तथा house boat पर घूम सकते हैं शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की कॉस्ट साड़े 500 रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो कॉस्ट 800 रुपे होती है या cost पूरे शीकारे कि होती हैं, एक शीकारे पर अधिकतम चार लोग बेट सकते हैं, तथा यदि आप चार से ज़्यादा सदसे हैं तो आपको दो शीकारे के राएपर लेने होंगे, शीकारा आपको houseboat से pick करेंगे तथा वापस आपके houseboat पर ही drop करेंगे, इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी। आप हाउस बोट के लावा शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं। सेकडो शिकारे टूरिस्ट के इंतजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहते हैं। शिकारा राइट के बाद आप राधा की रसोई, अत्वा विशाल, वेशनो, भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं, यह दोनों रिस्टोरेंट वेजिटेरियन हैं, खाना बहुत स्वादिस्ट है, तता रेट भी रिजनेबल हैं, यह रिस्टोरेंट डल जिल में हाउस बोट की श्र रिकफास्ट करें, तता अपना सामन पेक करें, तता पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें, हाउस बोट से आप नाव के द्वारा किनारे पर आएं, तता किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रेती हैं, उनमें से एक को आप पहलगाओं जाने के लिए बुक करें, पहलगाओं पहुंचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे ढबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनेगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तता सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.5 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुंच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महां जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टे पहाड़ों को देखते हुए पीए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समप्त होता है तीसरे दिन सुबह पहलगाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी वेत्वा वेली तथा अरुवेली गले टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनो स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया 1500 रुपे से 800 रुपे की बीच है पहलगाओं से चंदनवारी केवल 15 किलुमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड जूनते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहाँ अप्रिल से अक्टूबर के महीने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप पेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमंटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से गिरी यह घाटी पहलगाओ और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसुरत और बेहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बर्फिली चोटियों से गिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हार्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्वीटजर लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं घुमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रेकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहलगाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहलगाओं से गुलमर्ग पहुँचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेकसी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेकसी पुला देते हैं टेकसी का किराया 2500 से 3000 रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेकसी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुजह 10 बजे भी पहलगाउं से गुलमर्ग केले निकलते हैं तो आप 2.5 बजे तक गुलमर्ग पहुंच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुँच कर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गुलमर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक की है तो वह आपको बहुत सस्ति पड़ेगी परन्तु गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं तो होटल वाले बहुत ज्यादा रेड़ बताएंगे जो तीन हजार से चार हजार रुपे तक भी हो सकत है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको पंद्रा सो रुपे में रुम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें अनित्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकरती की गोद में चाई नाशते का आननले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेदली गुलमर्ग घुमाएं रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समाप्त ह अगले दिन अर्थात पांच वे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं। पौनी, अर्थात गोडे पर बेटकर घंडोला राइट के टिकेट काउंटर अर्थात Starting पाइंट तक भी जा सकते हैं आप घंडोला Starting पाइंट तक अपनी होटल से पेदल भी जा सकते हैं यहाँ केवल 20 मीनुट में पेदल पहुंचा जा सकता है, आप अपने Second phase कुंगदूर से अपरवात तक का होता है इसके किराया 950 रुपय होता है यह किराया आने तता जाने दोनों और का मिला कर होता है यहां कुल 100 केबलकार है एक केबलकार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकेंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगभग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज 1 या फेज 2 पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉय किया जा सकता है अब परिटो के मन में ये सवाल उठता है कि फेज 1 पर जाएं या फेज 2 पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं तो ही आपको फेज 2 तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज 2 पर ही बर्फ मिलती है तथा महिन पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज 1 पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज 1 तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज 1 पर ही होती हैं फेज 2 पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा ठक जाएंगे एक महतमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश बर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवात में अन्य जगह पर बर्फ पहाड़ों पर रहती है जहां जाना संभव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं छटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है तता गुलमर्ग से शीनगर पहुचने में 1.5 से 2 घंटे का समय लगता है शीनगर पहुचकर आप होटल बुक करें शीनगर में होटल का किराया काम होता है जो 1000-15000 रुपे की बीच होता है यदि आपने आनलाइन होटल बुक कर रखिये तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा श्रीनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रीनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि टूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य देखने जाईएगा यहाँ गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि टूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्रीनगर में चश्मेशाई, निशांदबाग तता शालीमार भाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही सम्मिलित रूप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जिल के किनारे ही इस्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में डल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकराचाय टेमपल देखने जाएं लोटत समय आप शिनगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्थगित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटेकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थाथ सातवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास्ट कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुँचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 2500 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुँच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रिनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रिनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा गोमना चाहते हैं तो सुबह श्रिनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रिनगर में अपनी होटल में खाएं अथवा आप डल लेक के किनारे स्थित रिस्टोरेंड में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्न श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का होटल तता हाउस बोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिवेक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू